है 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 हलो एवरिवान माइम ही चैंदन सेंग एंगलिस ट्वेनर विल गई जी सेकेंड एडिटोरियल है 11 अप्रिल 2019 थोस्टे लेखते किस पारे में गई कैसे लिखाया है दांते वाड़ा एक जगह है वहाँ पर एंबुश हुआ है एंबुश का मतलब कि घात लगाकर किसी का कतल करते हैं उसे एंबुश कहते है रेखे एस पोलिंग बिगिंस इन चैटिसगर जैसे ही चैटिसगर में पोलिंग जो है वो जो वोटिंग है वो शुरू होती है अब बूटल रिमाइंडर बूटल मतलब बहुत ही खतरनाक से देखें यह लिख्या है कि the election commission has taken the correct decision यहां इन दिखाता है, यह दिखाता है क्या करने का तो गो excerpt from work यानि कि जो पहला जो चरण है वोटिंग का उसका जो पहला चरण है उसको करवाने का जो फैसला लिया है कब on Thursday in the लोकसभा election जो लोकसभा election में in 36 गर्ड आफ्टर देडली मोईस अटैक इन दानते वाड़ा on Tuesday और यह जो फैसला लिया है कब लिया है जब Tuesday को देखें आफ्ट देडली मोईस्ट अटैक यानि कि Tuesday को बहुत ही इदम डेडली खातरना जो ब्रूटल अटैक जो किया गया है दानते वाड़ा में मोईस्ट के द्वारा उसके बाद यह फैसला लिया है election commission ने कि बहीं जो पहला चरण है जो first जो face of polling है वो Thursday को होगा तो होगा यह बात यहां तक कही गई आगे देखते हैं मोईस्ट इस ट्रक एट अ कॉन्वय इन दानते वाड़ा पहले इसको समझे इस ट्राइक का मतलब हमला करना होता है तो इस ट्राइक का जो second form है यह इस ट्रक है और यह आपको past इंदाफनिट है तो टेंसे तो आपको चाहिए ही चाहिए तो मो है उसने उस कॉन्वय पे जो गाडियों का जो काफिला निकलता है उस पर अटैक किया दानते वाड़ा में विच कम्स अंडर द बस्तर पार्लियमेंटरी कंस्टिचुएंसी अब देख रहें विच विच आपका एक रिलेक्टिव प्रोनाउन है और विच जो है वो दानते चल वाड़ा आता है एंड के खिल्ड भीमा मान्डवी उसको मार दिया यह कॉमा है और यह लिखा हुआ है कि धूजपीम्स आमëल य翼 यानि जो भीमा मान्डवी है उसके बारे में fuck इस्ट्रा इनफोर्मिशिन दी जा रही है, इस कॉमा को हम एपोजिशन कहते हैं, यह भगल वाले नाउन के बारे में इक्स्ट्रा बताता है, तो किसको मार दिया, भीमा मानडवी को मार दिया, कौन है वो, तो बीजेपी MLA तो दांते वाड़ा तो दांते वाड़ा से वो BJP MLE है and four security personal और चार security जो परसनल थे जो काम करते थे security का उनको भी माढ डाला तो यहां तक समझ में आ रहा है कि Tuesday कोई यह हाथसा हुआ था जिसमें यह जो भीमा माढ वी है इनकी भी जान चली गई, जो कि MLA है, दानते वाड़ा से, और चार जो उनके security करमचारी थे, परसनल थे, उनकी भी जान चली गई है, ये Tuesday को ये हादसा हुआ है, और Thursday को जो लक्ष था, एम का मतलब कि जो एक target बनाया था, वो क्या था? वो साफ साफ था क्या करने का है, देख ही है, टू के बाद वी वन है, टू के बाद जब वर्ब की first form आती है, वो इंफिनिटीव है, ये purpose को दिखाता है, तो एम जो था, वो साफ साफ था, disrupt the electoral process, जो हाँ पर voting ह रही थी उसको disrupt करने का था उसको तबाह करने का था and it will be vital for the administration और यह जो है वो प्रशासन के लिए बहुत ही vital होगा बहुत ही महतपुर्ण होगा to ensure polling जो कि polling को सुनस्चित करे without fear of violence कि बिना किसी violence के बिना किसी हिंसा के डर के जो polling हो सही सही हो यह administration को सुनस्चित करना चाहिए अब देखिए equally grimly equally समान रूप से grimly grimly का मतलब होता है कठोरता से the attack underlines यह जो attack हुआ है यह underline करता है यह दिखाता है the reality that for all the reverses they have suffered in the past few years अब यह जो कठोरता पुर्वक की जो attack है equally grimly मतलब समान रूप से कठोरता पुर्वक यह जो attack है यह दिखाता है underline करता है किस चीज को the reality उस सच्चाय को दिखाता है that for all the reverses जैनि कि जितने भी जो reverses थे reverse का मतलब जो संकट था जो problems थी they have suffered जो उन लोगों ने सफर किया in the past few years the moist retain their ability इतना जो सफर किया है तो जो moist लोग है उन्होंने retain their ability अपने उस योगता को बरकरार रखा है क्या करने का योगता है to pick and choose targets कि यह target को pick करें ढूंडे पतलो उन्हें chain करें और मार दे उन्हें तो यह बात कही गई तो यहां पर बिल्कुल समझ में आ रहा है कि equally grimly the attack underlines the reality that for all the reverses they have suffered in the past few years पिछले कुछ सालों में जितनी भी problems उन्हों लोगों ने झेली है इस चीज को दिखाता है यह attack कि इतनी problem झेली है तो अब attack करेंगे ही अब वो लोग एक ability बना लिए है अपनी योगता उनकी हो गई है कि भाई pick करो choose करो अपने target को मार दो उसे यह बात कही गई अब देखे इनिशियल रिपोर्ट सेजेस्ट शुरुवाती जो रिपोर्ट है वो बताता है धाट एन इंप्रोवाइजड एक्स्प्लोसिव डिवाइस ब्लू अप दे लीड वीकल इन दे मान्रवीज टू वेहिकल कन्वोई पहले यहां तक समझते हैं जो अभी जो इनिशियल रिपो जो एक जो इंप्रोवाइज costs इंप्रोवाइजड इक्सप्लोट का बताता है कि एन इंप्रोवाइजड मतलब न किसी त्यार ही और जो दूसरी जो गाड़ी थी, वो किस में आगया, गन फायर में आगया, फ्रॉम दा मॉइस्ट, यहीं कि मॉइस्ट लोग फिर गन फायर करने लगे, तो दूसरी गाड़ी पर बंदूग से अटेक हुआ, अब देख रहे हैं, मॉइस्ट के बाद यहां लिखा है, वो आपका एक relative pronoun है, जो इसको दिखा रहा है, तो इस who से जो चालू हो रहा है, वो adjective का काम करता है, इसलिए हम इस sentence को, इस clause को adjective clause कहते हैं, तो फिर से समझिए, कि जो पहला वाला था, उसे तो बंब से उड़ा दिया, जो improvised explosive device था, उसे उड़ा दिया, and the second, जो दूसरा था, then came under gunfire, वो gunfire के अंडर में आ गया, gunfire कहां से हुई थी, from the moist, उन moist माववादियों से हुई थी, who had laid the ambush, जिन्होंने ये पूरा जाल बिछाया था, ये घात लगाया था, किलियर है, a speedy inquiry should clarify the facts of the incident, अब इसको देखे, कि speedy inquiry चाहिए, फटा-फट जो inquiry हो, वो inquiry होनी चाहिए, तो ये जो inquiry है, should clarify, तो इस inquiry को ये clarify कर देना चाहिए, उस facts को of the incident, कि घटना की क्या सचाहिए थी, but it is reported that, but ऐसा ये report मिला है, that the BJP legislator may have been complacent, तो ऐसा एक report आया है, कि जो BJP की जो legislator थे, वो शायद may have been, मतलब 50% chance है, तो शायद वो लापरवार रहे होंगे, may have been complacent, तो लापरवार रहे होंगे, choosing to ignore, अब कैसे लापरवार रहे होंगे, वो दिखाया हुआ है, choosing to ignore the police advice, यानि कि क्या करके, ing लगा है न, present participle कहते हैं, क्या करके, तो choosing to ignore the police advice, police के advice को बिल्कुल ignore करके, ऐसा उन्होंने चैन कर लिया है, कि वो इग्नोर कर देंगे, police के advice नहीं मानेगे, तो नहीं माना, तो नहीं माना, तो लापरवाही तो दिखी, इसलिए बात कहे जा रहे है, कि ऐसा report है, कि जो बीजेपी की legislator थे, may have been complacent, यानि कि वो लापरवाह रहे होंगे, ये करके, कि पुलिस जो extra additional security cover दे रहे हैं, तो इसको ना मान कर, ग्रामर में देखने वाली बात यह है, कि यहाँ पर देख रहे हैं, पुलिस एडवाईज, that he take along, देख रहे ही के बाद यहाँ take है, अब ही के बाद तो takes होता है, यहाँ पर नहीं लगा है, इसे हम बोलते हैं, present subjunctive mood, यह कभी में सिखाऊंगा आपको, आगे दिखते हैं, तो यह उन्होंने ignore कर दिया, और जिससे लापरवाही जलगती है, that was available to him, और यह जो additional security cover जो है, उनको available था, लेकिन लिया ही नहीं, उन्होंने बोला, चोड़ो यार, यह बात है, however, however मतलब फिर भी, इसके बाद भी, these early details also show, और यह शुरुवाती तोर पे जो detail आई है, वो यह भी दिखाता है, that in terms of intelligence, अगर हम intelligence की बात करें, in terms of का मतलब क्या है, कि अगर हम intelligence के point of view से देखे, the attackers managed to be one step ahead, यहनि कि जो इन्होंने attack किया था, वो हम से हमारी security से एक कदम वो जादा होने के लिए, उन्होंने मतलब manage किया कि एक कदम उसनोंने जादा दिखाया, मतलब intelligence की बात करें, सिंपल से बात है कि intelligence में वो हम से तेज निकल गए, जिन्होंने प्लान किया था, despite the heavy security बंदोबस्त in the area, in light of लोगसभा election, देखें, despite का मतलब होता है के बावजूद, तो किसके बावजूद, heavy security बंदोबस्त, इतना heavy security हुआ, इसके बावजूद भी, और यह जो security हुआ, in light of the low-savay election, in light of का मतलब होता है के कारण, तो low-savay election के कारण, जो heavy security बंदोबस्त हुआ, उसके बावजूद, despite का मतलब है, बावजूद, जो, जो गुंडे लोग जो है, उनका जो intelligence है, जो attackers का है, जो intelligence है, वो हमसे एक कदम ज्यादा सावित होता है, killer है, आगे देखें, given that, इस सब पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है, despite भी वीडियो बना हुआ है, given का मतलब होता है, ध्यान में रखते हुए, इस पर मेरा वीडियो बना हुआ है, तब देख लिजए, तो given that, यानि कि इस बात को ध्यान में रखते हुए, it is difficult to fully secure a state, यानि कि इस state को पूर्ण रूप से secure करना मुश्किल है, with a history of violent attacks, जहां उस state में पहले से कि history रही है कि ऐसे हिंशात्मक attack होते रहते हैं, तो इसको ध्यान में रखते हुए, यह बहुत मुश्किल है, state को secure करना, it is important, यह महतपूर्ण है, that adequate measures be put in place to protect the candidates in the fray, अब देखिए, यानि तो समझ मैं कि given that, इसको ध्यान में रखते हुए, it is difficult to fully secure a state, यह बहुत ही मुश्किल है, state को राज को पूर्ण रूप से secure करना, with a history of violent attacks, जहाँ पर पहले से, जो history है, वो इस तरह से हिंसात्मक attack के है, it is important, फिर भी, कॉमा है कि यह important है, यह महतपूर्ण है, that adequate measures, जो बहुत से अधिक से अधिक measures है, जो उपाय है, be put, यह जो आप B देख रहे हैं, इसे बोलते है, यह present subjective mode है, यह B को आप should be समझ लीजे, मैं कि in place, उस जगह पर to protect the candidates, ताकि candidates को protect किया जाए, कहाँ पर, in the fray, fray का मतलब, जब उस तरह की कोई लडाई हो जया, दंगा हो जया, तो उन्हों protect किया जाए, over 160 of them, उस में से 160 से भी जादा थे, शाय दून में से, यह दिखा रहा है, for the 11th लोगसभा constituency, यानि कि इस 11th लोगसभा constituency के लिए, that will go to the polls in 3 phases, जो कि 3 phases में होगा, on April 11, 18 and 23 को होगा, तो चुकि यह होगा, तो इसमें अधिक से अधिक security होनी चाहिए, अब देखें, after the relatively peaceful conduct of the assembly election in the state last, late last year, अब इसको देखें, after the relatively peaceful conduct, relatively के दो मतलब होता, एक तो होता है कि अब relate करके देखो, एक मतलब होता है, पूर्ण रूप से, पूर्ण था, तो जो peaceful conduct of the assembly election last year में, जो एक दम शान्ती पूर्वक जो assembly election हुआ था, उसके बाद, it would have signaled a precipitous slide if the electoral process in 36 गर्ण वर to be disrupted now, अब देखें, एक बात तो कहीं गई है, कि पिछले साल, जो late last year में क्या हुआ कि, a relatively peaceful conduct of the assembly election, बहुत ही शान्ती पूर्वक जो assembly election हुआ, तो ये होने के बाद, अगर देखें, इफ देखें, इफ देखें, प्रोसेस इन 36 गर्ण वर to be disrupted now, अगर ये disrupted होना होता, तो it would have signaled a precipitous slide, तो ये पहले ही एक signal दे दिया होता है, खतरनाक slide की रूप में, precipitous slide की रूप में, एक signal दे दिया होता, कि भाई, ऐसा ऐसा हो सकता है, लेकिन इतना शान्ती पूर्वक पिछले साल हुआ कि कि किसी ने सोचा ही नहीं था कि इस साल ऐसा हो जाएगा, तो इस पूरे sentence को अब सम attack highlights, जो latest attack है ये दिखाता है, the need for the security forces to keep updating their standard operating procedures, तो ये जो attack ये दिखाता है, कि the need की जरूरत है for the security forces, security forces के लिए to keep updating, कि update करते रहे their standard operating procedures, कि इनका जो एक standard operating procedure उसको update करे, मतलब update रहेंगे तब ही तो पता चलेगा, कि एक तो है कि security आप update करेंगे, तभी पता चलेगा, कि आगे क्या हो सकता है, नहीं हो सकता है, it is also a call for the civil administration, और ये एक और message है, call मतलब एक संकेत है, संदेश है, किसके लिए, civil administration के लिए है, क्या करने के लिए संकेत है, to keep extending its reach, अपने उस पहुँच को बढ़ाते रहें, in the forest of central India, इंडिया क जंगलों में अपने उस पहुच को, मतलब और लंबा उसको बढ़ाते रहें, ये उनके लिए भी एक संदेश है, civil administration के लिए, especially बस्तर, जो बस्तर जो जगा है उसमें, even as the security forces is tear down, और even as, मतलब की, खासकर उस वक, जब security forces, जो है, stare down, तक्कर देती है, the moist thread, moist के धमकी को टक्कर देती है, the political and administrative responses are crucial, किसके बाद भी जो political और administrative जो response है, वो बहुत ही important है, बहुत ही crucial है, वो होना चाहिए, in most of the violence hit regions, जितने भी ये, जो हिंसा से related, जो छित्र है, of India, भारत के, responsibility for security has been passed on to the parliamentary forces, तो जो जिम्मेदारी, जो है, responsibility, जो है, security के लिए, has been passed, present perfect capacity, कि उसे सौप दिया गया है, भेज दिया गया है, कहां पर, on to the parliamentary forces, parliamentary forces, parliamentary forces पे भेज दिया गया है, in abundant measures, abundant मतलब बहुत ज़्यादा, जो है, प्रचूर मातरा में, जो measure हो पाया है, उसके रूप में, parliamentary forces को दे दिया गया है, the capacities of the state police, जो state police की capacity है, need to be addressed, उससे सही करने की जरूरत है, कि उसको भी capacity को बढ़ाओ, state police की, सब तो parliamentary forces में जा चुका है, local communities, in turn, have to be reassured, जितने भी local community है, उनको एक यकीन दिलाने जाने की जरूरत है, that the fight against moism is also political one, कि जो मौवादियों खिलाब जो fight हो, political भी है, राजनितिक भी है, the moist argument lost its potency long ago, moist से जो argument करने क्या जो जो शक्ती है, जो potency हो तो खो खो गया जी, तो बहुत पहले ही खतम हो गया, बात नहीं कर सकते हो उनसे, but the difficult task of addressing people's aspiration, लेकिन जो मुश्किल जो काम है, जो क्या है, addressing people's aspiration, लोगों की जो आकंशाय है, उनको address करना, उनकी जो चिंता है, उनको सही करना, especially about exploitation, मतलब कि उनका जो solution हुआ उसके बारे में, and alienation, alienation का मतलब है कि उनको जो मतलब अपने ही जगह से उनको alien बना दो, हटा दो, from their lands, अपने ही जगह से उनको विरिक्ट कर दो, बाहर कर दो, in the extractive policies in their resource rich habitat, in the face of, in the face of का मतलब अपने है, इसके बावजूद, तो जो extractive policies है, उनके resource rich, जो habitat है, resource rich का मतलब अपने हैं, resource से भरा हुआ, जो उनका एक निवास अस्थान, और सब की बावजूद उबचारिय अलग है, तो यह सब must be pursued on a war footing, तो यह सब किसकी तरफ परसू करत है, war footing की तरफ यानि की लड़ाई की तरफ परसू करता है, तो कुछ ऐसे moist, जो मावादी, उनकी कुछ problems रही होगी, वो खुश नहीं है सरकार से, और जिस चक्कर में वो हमला करते हैं, और मार देते हैं, उन्हें लगता है कि उन्हें एलियन बना दिया गया, उन्हें से जम प्राइब तक्राइब झारा थैंदार क्यव है, यह घर दाइब उन्हें लगता है, तक्राइब वद्यांस के दूट आहे हैं, झालवे से, और ग्राइब लूए और प्राइब है गया, जो में इंहां यो में तर्लाइब आईकर वी खरूएरा गार हैट विले से, लेक्षो